कि आपको बताया था तो इस लेक्टर इस प्रेजेंट बाइमी रशीका सो लुट स्टार्ट बिसिकली अब जो हमारे वन वर्ड सब्सक्रिटूशन है जो हम करने जा रहे हैं वह बेस्ट गवर्मेंट के ऊपर आपको पता है कि क्या रमेंबर करने हैं ईनको यार्द करने के जो गब जब कि गर्ड करता है डिनेटिंग टाइप और गशन दो इसका मीन होता है गमेंट तो यह बेसिकली दोनों आपका एक फर्स्ट वर्ड है वो टाइप ऑफ गर्मेंट बताता है आपका गमेंट अब बेसिकली आपको यही याद रखना है और अपने ऑप्शन को क्या करना है वहां पर एलिमिनेट करना है अब चलिए जैसे कि अब इस में खरन्स करती है इसे है उकि अजयर करना है जैसे कि इसम मुझ्छ तो आपकी मतलब जो रूट होंगे मैं आपको बताऊं घटरू रूट के त्रू आध करने लक्रेंगे कुछ आपको माइं ऐसके पीछे इस क्रेसी आता थाहएं अपको यह रिस ます को औरिन वाला कैसे देखे अब जैसे कि आपका यह क्यों नाइन और क्यों चाहरें bar इसको काथेया पैतरीा यानिकि पैतरी आपके फादर को कहते है यानि कि है संस्कृत का. क्यों फादर और मैंस स्वादेरें पैतरी आपको यहाद अब अग्ला दिखिए the government by many rulers polycracy, polycracy पॉली माने क्या होता है many यह मतलब आपका root word क्रेसी माने क्या होता है government तो polycracy जो हुआ है many rulers अब दिख़े जो अग्ला है the government by the government by despots सब्सक्राब तर न के दिताइस को सोगते चैनल के मरा सब्सक्राइब लेको सब्सक्राइब गृश्रेश को पर याद करने के पिशनयाओं पहलता हो डीनेज प्र 이제 basic उसकेBAad कर चैनल तो आपकी government होती है तो आपको यह ऐसे ही याद हो जाएगा अब देखें जो अगला है the government by corporate bureaucrats यानि कि आपको क्या करना है को और क्रेसी लेना है and the third अब देखें जो अगला है वो क्या है the government by civil servants उसको क्या कहते है ब्यूरोक्रेसी और जो हमारी यहां से और क्रेसी लगा रहा है सिर्फ आपको दो वर्ड है उनको याद करना है इसमें the government based on legal system जिसको हम कहते है नुमोक्रेसी and the government by a foreign rulers को उसको हम क्या कहते है जीनोक्रेसी ठीक है आपको इन दोनों वर्ड्स को याद करना है बाकी आपकी वर्ड्स जो है आपको रिमेंबर हो जाएंगे अब देखे जो अगला वर्ड है मारा जो बेसिकली इसको क्या करते है गर्मेंट आपने क्या देखा होगा कि आपने सुना होगा सिंपल अर्थमेटिक होता है ठीक है आम इसमें यह प्रिक लगाएंगे कि अर्थ अर्थमेटिक सिंपल अर्थमेटिक यानिकि सिंपल मिजॉरिटी आ रहे है तो यहां पर अर्थमो क्रेसी आएगा अब देखे देखे गर्मेंट बाइदा फ्यू उसको हम क्या कहते हैं ऑलिगार्जी हम हर किसी की ट्रिक नहीं लगा सकते बर जतनी ट्रिक्स मैं आपको बत बताए तो आपके जो मुडा थी Link हो zinिद्दी आक्में वि fellowship माने होता है घृक है GC money क्या होता है तो यह यान की जैसे कि आपका थीयों जो आपका root word है वो यूज हुआ है आपके word के साथ जो आपका अर्की आपका government एंट आपका God है तो आप इससे पर चांद लेंगे आपने जब भी अगर आपको ऐसा God के उपर आए तो आप इससे नहीं होना है जब आप देखेंगे कई बार ऐसा होता है कि वर्ड बहुत डिफेंट होता है हमें समझ नहीं हाता इसका क्या में एक्जैक्ट मीनिन नहीं बता होता बद जब हम जो वर्ड्स जो हैं अलिमिनेट करते हैं तो हमारा आंसर मतलब एक लॉजिकल वे से सही आंसर नि हैं याद कर लें इतने को आपको आई तिंक आपको याद भी होगे होगे कि इसमें सारो में रूट वर्ड्स है जो अगले सेशन में है हम बढ़ाते जाएंगे इन वर्ड वर्ड सब्सुशन को देखें गाइस वर्ड वर्ड शब्सुशन में मैं कोई इमेजिस का यूस्य इतनी ट्रिक्स नहीं हैं हम रूट वर्ट का यूज करेंगे बट हाँ मैं आपका एक हैल्प कर सकती हूं जो आपका बिसिकली आपका जो वर्ट Kane संटन इंत अन टानीम वाल उसमें इंट्रस्टिंगट से खरेंगे जैसे की उसको मूवी से दिलेक्टट करेंगे या पीच ते आपके और वडितर po वर्डम जुए ऌन आामैं पंट या दो जाए रहाँ सो गईस से बेस्ट वेच्ट्य आपका य झाल झाल